नमस्ते और जय जिनेंद्र आज हम जा रहें करनाटकी इन हसीन वादियों में बसे हुए एक जैन मंदिर में जिसका नामे शांतिगरी जैन मंदिर महराष्ट्र और करनाटक की राजगी सीमा परस्तित एक साधरन सा गावे कोथड़ी जिसे कुपरवाड़ी को थोड़े भी कहा जाता है अब हम पहुँच गए हैं शांतिगरी में इस सुन्दर और शांत जगा को देखते ही आपको पता चला होगा इसे शांतिगरी क्यों कहते हैं मंदिर एक उचे पहाड़ी पे हैं लेकिन आप आसानी से आपका वान यहां पे ला सकते हो अब देख सकते हो कि मंदिर का परिसर अतिशे शांत और हरियाली से भरपूर है इस भव्य प्रवेश्द्वार के अंदर जाते ही बाहे तरफ हमको एक मंदिर दिखेगा वो है नंदिश्वर मंदिर जैन भुगल के अनुसार जम्बू द्वीब से आटवे दिप में बसे नंदिश्वर दिप में 52 गोलाकर वाले परवतों के बारे में बताया गया है और इन सबी परवतों पर एक-एक अक्रूत्रिम जिनाले भी है प्रकूति इश्वर की ऐसी सुन्दर रचने जिसे उन्हों ने हमें एक अनुमूल उपार के रुप में आजिर्वत दिया है नंदिश्वर मंदिर से बारा ते ही सिधे जाने के बाद में हमको कमल मंदिर दिखता है कमल मंदिर के अंदर अश्टकोन कमल की मद्ध में चतुर्पुज भागवान पदो प्रभे इनके निकत सबी दिशों में जो विस्तिरतंकर विराज माने पारसना पारसना मेरे प्रभु का पारसना जियां अब हम दर्शन लेने जा रहे हैं बगवार पारशनात की स्वलापुट उन्ची पारशन की प्रतिमा का यह एक सफेद पारशन की प्रतिमा है और आप मुझसे सेमत हो जाएगी कि जिसे देखते ही हमारे मन को एक विलक्षन चांती मिल जाती है अब हम पहुंच गए है बगवान विर्शवदेव के मंदिर में जहांपे दिवारों के दोनों बाजु में भक्तम रस्तरोत की पूरे 48 रचनाओं को विस्तारीत रूप से दर्शाया गया है इस यूग के प्रतम तिर्थंकर भगवान रिशवदेव और उनके दोनों सुपुत्र भरत और बाहुबली भरत वही है जिनके नाम से अपने देश का नाम भारत पढ़ाए और भगवान बाहुबली जिनकी विश्व विक्ष्यात प्रतिमा श्वन बिल्गोला करनाटक में ही स्ताफीत है अब हमारे समीप है मूलना एक भगवान चंतिनात की प्रतिमा जो 21 पिट उन्ची है एक तरप है भगवान चंतरप्रभ और दूसरी तरप भगवान महावीर कारवार के जंगल में मिली 800 साल पुरणी भगवान पारश्वना तिर्थंकर की प्रतिमा को यहां पे विस्तापित किया गया है इस जगह पर विदेख शित्र की 20 तर्थंकरों की पाशान की 20 मुर्तिया अलग-अलग वेदी पर विराज माले अलग-अलग वेदी पर विराज माले जहां सबको ज्ञान लेने का समण अवसर मिलता है उसे केता है समोशरन जब दिर्थंकर भगवान को केवल द्यान प्राप्त होता है तब ये तेवों द्वारा बनाया जाता है समोशरण के रचना पे जहाँ पे सबसे उपर तृतंकर भगवान को बेटने की एसी विवस्ता रही थी है जैसे हर दिशा की और के जिवों को भगवान उनीकी दिशा में उपदेश कर रहे हो एसा लगता है इसी समोशरण की एक छोटी सी प्रतिकृती जो की काज की बनाई है यहीं पे हम प्रदक्षना ले रहे हैं आचार्य रत्न देशबुशर महाराज की प्रहणा से यहां विशाल जैन मंदिर बनवाया गया वहीं पर उन्होंने सलेखना आए यानी समाधिकरन भी किया है इसी कारण से कुपण को तो युगा बहुत प्रसिद्ध हो गया अब हम जा रहें आचारे कुंद कुंद बवन में जो कि इस पूरे मंदिर की सबसे खूपसरत और विलक्षन जगा है यह बवन एक अद्बोच जगा है जहां पर अंदर आने के लिए एक विशेश अन्मति की जरुरत हो दिए इस सिद्धान दर्शन में हमने जो अनभो किया उसे शब्दों में बया करना असंभवे बस में इतना कर सकता नाम तुम्हारा तारन हारा कब तेरा दर्शन होगा तेरे प्रतिमा इतनी सुन्दर तो कितना सुन्दर होगा झाल तो कितना सुन्दर होगा तो कितना सताना सुन्दर तो कितना सुन्दर होगा